LinkedIn, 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 अपने नाम तो सुनाओगा LinkedIn एक ऐसा platform है जो basically job holders के लिए या जो लोग job निकार रहे हैं या job को ढूंड रहे हैं या job करना चाहा रहे हैं, remote हो, on-site हो या internship ढूंड रहे हैं, पुरी दुनिया के अंदर ये platform सबसे best है पाकिसान के अंदर भी अच्छा काम करता है, इंडिया के अंदर भी अच्छा काम करता है UAE के अंदर LinkedIn के थो आप jobs ले सकते हैं, पाकिसान में बैठे हुए दुभई में किसी ने जाना है job करने के लिए वहाँ पे मिल जाएंगी तो सबसे पहले जीज हम LinkedIn पे देखते हैं कि LinkedIn होता क्या है, अगर आप Google पे जाएं, मैं इसको LinkedIn को यहां से बंद करता हूँ, Google पे जाएं, यहां पे जाने के बाद, आप यहां पे सर्च कर सकते हैं, LinkedIn. तो LinkedIn सर्च करने के बाद, आपके पास LinkedIn कुछ इस तरीके से आ जाएगा, आप यहां पे क्लिक करेंगे, क्लिक करने के बाद, आप यहां पे अपना email और password डालेंगे, अगर आपके पास already ID है, अगर ID नहीं है, तो आप क्या करेंगे, अपनी नहीं ID बना लेंगे, और जब आप अपनी कोई नहीं ID बनाते हैं, तो आप यहां से भी कर सकते हैं, agree and join पे भी क्लिक कर सकते हैं, and then you can also say join now, ठीक है, लेकिन मेरे पास मैं sign in करूँगा, ताके मेरे पास यहीं पे open हो जाए, and I can actually sign in directly into the website, यहां पे sign in पे क्लिक करता हूँ, sign in पे क्लिक करने के बाद मेरे पास कुछ इस तरीके से यह platform आ जाता है, and मैं यहां पे अपना sign in कर सकता हूँ, अपना ID password बना के, अगर मेरे पास sign in नहीं है, मैं भूल चुक हूँ, तो forgot password, otherwise I have to make another ID, जहां से मैं join now पे क्लिक करूँगा, अगर आप first time इस पे आ रहे हैं, तो join now पे क्लिक कर ले, अगर आप पहले आपके पास ID है, तो that's great, आप मुझे बता सकते हैं, कि आप में से कितने लोगों को पास यह पहले से ID मुझूद है, तो आप में से काफी लोगों के पास यह पहले से ID मुझूद है, अगर नहीं मुझूद तो आपने यह ID बना ले नहीं है, जैसे मेरे पास यह ID है, और यह मेरी LinkedIn के profile है, और यह बड़ी raw सी profile है, क्योंकि मेरी जो niche है, वो totally different है, बेट I am going to show you किस तरीके से आप अपनी profile अच्छी बना सकते हैं, so usually यह होता है कि आपके पास कुछ इस तरीके से profile बनी जाती है, और यहाँ पे आपके profile picture होती है, profile picture के बाद आपके पास यहाँ पे आते है जो आपका नाम, नाम के साथ ही आप यहाँ पे देख सकते हैं, different किसम की bio है, profile पे कितने लोगों उन्हें view किया है, और आपने क्या-क्या post की है, या कौन-कौन से group में आपके हैं, तो हमारी LinkedIn के एक community है, जिसका नाम को Danics, उसके अंदर data science and machine learning projects है, अगर आप इसको join करना चाहते हैं, you can join, जैसे यहाँ पे छे लोगों की request आई हुई है, तो यूजिली इसको मैं manage कर रहा होता हूँ, और यह हमारी LinkedIn की profiles, जो हैं, वो यहाँ पे हम update करने के तरीके कार, और पोस्टें वगरा, और different blogs जो हैं, यहाँ पे हम लिखते जाते हैं, और लोग यहाँ पे paste करते जाते हैं, जैसे मैं यहाँ पे करके इसे approve कर रहा हूँ, तो आप अगर website पे जाएं, और यहाँ पे जाने के बाद, मेरी जो profile है, उसके उपर आप click करते हैं, so this is my profile, मैं कौन हूँ, कहाँ पे हूँ, किस जगा पे हूँ, क्या कर रहा हूँ, सब कुछ यहाँ पे मैंने लिखा होता है, यूजिली यह आपकी private information जो है, उससे आपने बचना होता है, वो नहीं डालने, ठीक है, तो सबसे पहले आपने अपना नाम लिखना है, उसके लिए, free profile picture maker के उपर आपने जाना है, online free profile picture maker, free profile picture maker, online, यह free website है, आप इसके उपर अपनी तस्वीर अपलोड करते हैं, और यह आपको तस्वीरें बना के, दे देता है, different किसम की profile picture, आपको free में मिल जाएगी, तो आप अपनी selfie लेने के बजाए, घर में से किसी को कहें, कि आपके एक तस्वीर बनाए, और आप यहाँ पर वो तस्वीर अपलोड करें, तो यह आपकी profile pictures, different किसम की, बना के आपको free में दे देगा, ठीक है, तो इस tool के उपर और और रेड़ी, मैंने एक वीडियो भी बनाई हुई है, but you can actually look into it, और अपनी free profile picture बना सकते हैं, otherwise it's better के 70 रुपए देखे, professional studio से जाके, gray background के अंदर अपनी profile picture बनाए, तो एक छोटी सी assignment में मैं आपको देता हूँ, profile pic formal for LinkedIn, आपने ऐसे लिखना है Google के उपर, और कुछ professional LinkedIn profile pictures जो हैं, उनको देख के वैसे studio में से जाके बना लेने, reason यह है कि अगर आप एक ऐसी तस्वीर बनाए, जो आपके recruitment के लिए अच्छी थाबत हो सके, तो I think that worth it, और आप इस पे अगर थोड़े बहुत पैसे भी लगा दें, so I think it's fine, तो 200 रुपया, 100 रुपया ज़रूर खर्चें इस पे, और कुछ इस तरीके से अपनी profile picture बनाए, like this guy have here, और अगर आप यहां पे professional females ने बनानी हैं, तो वो हिजाब लेके भी बना सकती है, something like this, you can do, या इस तरीके से, यह professional picture होती है, ठीक है, आप second काम ये करेंगे, उस picture को इस size में डालेंगे, कि जो यहां पे नजर आए, तो आपने क्या करना है, online जाना है, linked in profile pic size, आपने उस size को देखना है, 400 by 400 pixels, इसमें उस तस्वीर को cut करके upload करना है, ठीक है, और लोगों ने बड़ी-बड़ी guides बनाई हुई है, कि किस तरीके से आपने upload करना है, तो यह वाली वो picture होगी, आप यह Canva में भी कर सकते हैं, Adobe Photoshop में भी, या different online tools के अंदर भी कर सकते हैं, second आता है पीछे वाला आपका cover, यह वाली जो LinkedIn का cover है, इस LinkedIn के cover का size आपने यहाँ पे देखना है, LinkedIn, cover, photo का size, यह होगा round 1584 pixels by 396 pixels, या आप Canva पे जाके, free में LinkedIn का जो है, Canva, Canva.com पे जाएं, और यहाँ पे आप free में अपनी ID बना के, totally free में LinkedIn का cover जो है वो, बना सकते हैं, और यहाँ पे लोगों ने upload किया हुआ है, जैसे मैं यहाँ पे लिखता हूँ on LinkedIn cover, तो आप देखेंगे के मेरे पास काफी templates आ जाएंगे, and then you can actually build on these templates, और अपनी जो भी चीज़ें वो add कर सकते हैं, मैंने भी इसी तरीके से यह profile का जो अपना cover है, और LinkedIn का cover जो है, वो appealing होना चाहिए, ताके लोग जो हैं उस पे अच्छे से काम कर सके, और Canva के अंदर free tools available हैं, आप वहाँ से इसको बना सकते हैं, अच्छा, अगली बात वे चलते हैं, अब यहाँ पे यह profile का मेरा section है, और यहाँ पे मैंने बकाइता बताया, कि मैं PhD in launches हूँ, bioinformatician हूँ, फिर data scientist हूँ, scientific writing मेरा, जो main aim है वो है, teaching कर रहा हूँ, data science and machine learning at Kodanix, in Urdu Hindi, YouTuber हूँ, Kodanix के उपर, so these kind of things, यह होते हैं keywords, आपने अपने about में, इस तरीके से keywords लिखने होते हैं, ठीक है, और यहाँ पे आपने अपनी biography के अंदर, यह भी चीज़ें add करना है, कि मैं किस चीज़ के बारे में, ज्यादा बात करता हूँ, यानि कि अगर कोई बंदा मेरे पास आता है, तो वो किस तरीके से मेरे पास आएगा, अब इसलिए जहाँ पे मैं बैठा हूँ, मैंने वो city का नाम दिया हूँ, सम्टाइम इट चेंज़ेंगे, क्यूंकि मैं कील में था, तो वहाँ पे था नाम, अभी किसी और city में हो, तो वो वाला नाम होगा, तो इसे के साथ contact information है, और कितने लोग मेरे connection में हैं, तो आपके पास ये सारी की सारी चीज़ें जो हैं वो आ जाएंगी, अब अगर आप गोर करें, अब यहाँ पे premium के अंदर कुछ options हैं, LinkedIn premium यह जिसको पैसे दे के लेना पड़ता है, I won't recommend that, तो मैं इसको यहाँ से cancel करता हूँ, यहाँ पे profile views आजाती हैं, यहाँ पे research appearances आजाती हैं, कि कितने लोगों ने मुझे search किया, 104 लोगों ने search किया मुझे, 685 लोगों ने profile view की, and there are some other tools as well, creator mood मैंने on किया हुआ है, क्योंकि मेरी activity अच्छी खासी सी, मेरे network अच्छा था, तो यह सारे के सारे मेरे resources है, and this is how you can actually see my different posts, ultimate guide to data science interviews, या मैंने जो जो चीज़ें भी repost की हैं, वो सारी की सारी इस तरीके से आई जा रही है, अब यहाँ पे आप नीचे देखेंगे, यह है मेरा about page, यहाँ पे मैंने बताया है कि मैं क्या करता हूँ, यह वो वला about है, जो मैंने आपको बताया था, अपने portfolio में भी आप लिखेंगे, कि मैं कौन हूँ, क्या हूँ, मैंने क्या की है, अब तक मेरा क्या experience है, और मैं कहां से belong करता हूँ, अब मैं कहां पे हूँ, और मैं कौन-कौन से services वगरा, एटसेटर, एटसेटर, प्रोफाइट कर रहा हूँ, ठीक है, और it should be more professional, तो आप इसको Canva, या different chat GPT को पर जाके भी इस पे काम कर लेते हैं, ठीक है, तो आप अपने experiences को इस तरीके से आड़ करेंगे, for example, मेरा कील उनिवस्टी में as a bioinformatician या data science, दो साल का experience है, उसके पहले मैं medical technologist के तोर पे, Centogen, Gambiha, जो company है, वहाँ पे था, Munich के अंदर, फिर मैं Enema के अंदर था, कील के अंदर, फिर मैं Italy के अंदर रहूं, एट साल, वह मैंने experience लिखा, Taiwan के अंदर, मेरा जो National Pink Tong University of Science and Technology, उसका experience है, वह लिखा, University of Agriculture फैसलाबाद में, मेरा दो साल का तकरीबन experience है, वह लिखा, और मेरी जो internship थी, Nuclear Institute of Agriculture and Biology, नयाब के अंदर, वह मैंने लिखी, तो मेरा जितना भी research experience, या work experience है, यहाँ पर लिखा हुए, ठीक है, LinkedIn पर लिखने का मतलब यह है, कि यह एक proper experience है, कोई भी मेरे यहाँ से आके experience देख सकता है, कि मेरा कौन-कौन सा experience है, जैसे new experience आएगा, मैं यहाँ से लिखतूँग, और यह work experience है, आप education भी लिख सकते हैं, that's up to you, और आपकी जो education है, वो वहाँ से आपके सामने आ जाएगी, बन मेरा work experience मैंने आपको दिखा दिया, then education इस तरीके से आती है, मेरी degrees कहां से हैं, कौन हूँ मैं, University of the Trento, यानि Italy से मेरी PhD है, किस subject में वो मैंने लिखी है, और मेरी master's कहां से है, master's के degree के बाद bachelor's कहां से, अब आपको school और FSE वगरा की information देने की ज़रूरत नहीं है, ठीक है, तो आप यहाँ पर देख सकते हैं, कि मैंने proper दिया है, अब आपने यह नहीं करना, कि अपने घर का address भी लिखना स्टार्ट करते हैं, और बहुत personal information भी देना स्टार्ट करते हैं, you don't need to do that, right, इसके इलावा, आपके पास काफी skills होती हैं, for example, आप यहाँ से कोई skill add करेंगे, तो लोग आपको indoors करेंगे, for example, यहाँ पर देखें, कि यह मेरे पास skill है, जी Microsoft Office की, और जिन लोगों को पता है, कि मुझे Microsoft Office आता है, वो मुझे indoors करेंगे, indoors का मतलब होता है, कि वो click करके कहेंगे, कि यार, इस बंदे को यह skill का पता है, we have worked with this guy, and he knows about that, फिर research and development के मेरा badge है, social work है, data analysis का 5 लोगों ने किया, data science का 12 लोगों ने किया, python programming की endorsement काफी लोगों ने दिया, क्योंकि मुझे ज़रूरत नहीं है, मेरा main page जो है website बनी हुई है, but you have to ask each other कि मेरे पास कौन सी skills है, और demonstrate उन skills को करने के बाद, आप proper लोगों से endorsement request कर सकते हैं, ठीक है, टॉप वाइस जिन में मैं इंटरस रखता हूँ, वो ये आगे, newsletter कौन कौन से हैं, data science, bytes and atlas, school कौन कौन से हैं, basically मेरे groups कौन कौन से हैं, communities मैंने कौन सी जोईन की हैं, companies कौन सी मैंने like की हुई हैं, everything will come here, on the other side, यहाँ पे मैं अपनी languages दोंगा, profiles का URL में दे सकता हूँ, जो मेरा public profile and URL है, वो यहाँ पे है, ठीक है, मैं चाहूँ तो इसे change भी कर सकता हूँ, edit में जाके, यह सारा change हो जाएगा, और जो चीज़े मुझे नजर आती हैं, वो यहाँ पे हैं, ठीक है, अब आप देखें कि यह, बहुत यहाँ सा portfolio है, लेकिन यह आपकी एक किसम की CV है, ठीक है, so you can actually show off in here, अब जो अगली चीज़ आती है, वो यह है कि आप यहाँ पे LinkedIn badges गेंड कर सकते हैं, LinkedIn badges, LinkedIn badges क्या होते हैं, आप digital badge अपने LinkedIn के profile में add कर सकते हैं, by appearing different kind of exams, ठीक है, और अगर आप यह वाला articles पर लें, कि how to add LinkedIn badges to your profile, आप वो add कर सकते हैं, there are many badges जैसे कि machine learning का badge है, python programming का badge है, and there are some other badges as well, जो आपको add करने के बाद, आपकी profile के अंदर show होंगे, कि इस बंदे को इस knowledge का पता है, ठीक है, वो LinkedIn badges होगे, अब इसके बाद अगली चीज़ है network, मेरे network के अंदर कुछ लोग मुझे request कर रहे होते हैं, और usually ऐसा होता है, कि काफी ज़दा लोग हैं यहां पर जो request करते हैं, यहां पर किस तरीके से उन्हें add करना है, तो आप accept कर लेते हैं, मैं usually LinkedIn थोड़ा सा कम use करता हूँ, इस वड़ा से काफी लोग जो हैं, वो मेरे connection में नहीं आपाते, फिर मेरे पास यहां पर jobs हैं, फिर मेरे पास यहां पर messages हैं, जो मैं नहीं दिखाने वाला, and then मेरे पास कुछ और चीज़ें भी हैं, based on my profile, now you will see, कि LinkedIn मुझे मेरे locality के क्रीब, क्रीब जितनी jobs हैं, मेरे skills से related, कौन सी skills मेरी हैं जी, मैंने जो post पे लगाया है, या मेरी जो profile के अंदर यह वाली skills set है, इस से related मुझे jobs के अंदर recommend करेगी, job के इस पे भी apply कर दो, अभी सिरब 15 लोगों नहीं किया है, इस पे भी apply कर दो, इस पे भी कर दो, इस पे भी कर दो, ठीक है, और यहाँ पर अगर आप check करें, तो आपको interview preparation पे भी, यह lecture देते हैं, resume builder पे भी देते हैं, job seeker guidance पे भी, and there are many other things as well, जो jobs वाले section में मुझूद हैं, अच्छा, हमारे पाकिसान के अंदर, अगर मैं देखना चाहूँ, कि पाकिसान में jobs कितनी हैं, मैं jobs पे click करूँगा, यहाँ पे jobs पे click किया, click करने के बाद, मैं यहाँ पे लिखता हूँ data science, data science लिखने के बाद, यह यॉरोप के अंदर, total data science की इस वकट, जो jobs हैं, वो हैं जनाब, 3690, इस वकट, लेकिन अगर मैं चाहता हूँ, कि यही मैं पाकिस्तान के अंदर देखू, तो मैं इसको search करता हूँ, and you will see, कि 351 पाकिस्तान के अंदर jobs हैं, इस वकट data science की, अच्छा, आप कहते हैं, कि यार, यह तो experience लोगों के लिए हैं, तो मैं कहते हूँ, अच्छा, ठीक है, experience level छोड़ो, यह internship देखते हैं, इस वकट, पाकिस्तान में internship, कोई available नहीं है, तो आप परिशान हो जाएंगे, कि यार, यह क्या हुआ है, मैंने का, ठीक है, entry level देख लो, only for AI people, ठीक है, और usually data science और AI के, आप यहां पर keywords भी लिख सकते हैं, जैसे data analyst, 5 jobs हैं, ठीक है, so you have to find out jobs here, और उन jobs पे आप apply कर सकते हैं, अगर आपके पास time है, skills हैं, और आपके पास experience है, अब यह मैंने internship level के, और entry level पे click कर लिया, क्योंकि आप में से काफी लोग अभी entry level के हैं, date, post date, कब post हुई है, वो देख सकते हैं, company कौन सी है, वो देख सकते हैं, on site करने के remote, मैं कहता हूँ remote job चाहिए मुझे, तो यहां पर आपको पता चल जाएगा, 41 remote jobs हैं, पाकिस्तान के अंदर, और यह jobs हमेशा ही open रहती हैं, believe me, यह turning वालों को पता नहीं, कितना data analyst चाहिए, यह हमेशा open रहती हैं, लेकिन आप में से काफी लोग अपलाई नहीं करते हैं, अपने हाप को weak समझते हैं, ऐसा कुछ नहीं है, यह entry level jobs हैं, आप किसी भी job पे click करें, click करने के बाद आपको पता चलेगा, कि कितने लोग इस पे apply करते हैं, and how you can match for this job, ठीक है, so इस तरीके से आप remote job भी ढूण सकते हैं, remote के बाद, आप कहते हैं कि यार मैंने remote नहीं जूबनी, मैं चाहता हूँ on site, only on site, तो आपके पास on site जो हैं, 56 results आगे, ठीक है, तो यह पाकिसान की बात हो रही है, इसी तरीके से अगर मैं यहीं से change कर देता हूँ, इंडिया के लिए, तो आपको मैं सिर्फ experience दिखाने वाला हूँ, कि जो हमारे पास 53 jobs थी, लेट सी इंडिया में कितनी हैं, 1273, तकरीबन कोई 15 गुना ज्यादा, इसी तरीके से अगर मैं इसको दुबई बोलू, तो डेटा साइंस की इंट्री लेवल की job 189 है, चलो मैं इंट्री लेवल की छोड़तों, मैं कहतों सारी की सारी jobs बताओ, तो यह तकरीबन तकरीबन 656 है, यह दुबई की बात है, और दुबई में इंडिया, पाकिस्तान, हर जगा से लोग अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है, अब इसी अप्लाई किन का है, कुछ लोग ऐसे भी होते हैं, कि आप सिरफ यहां पे अप्लाई के बटन पे क्लिक कर देना, अप्लाई के बटन पे क्लिक कर देना, अप्लाई हो जाता है, बेस्ट अन यूर लिंक्डिन प्रफाइल, यह एजी अप्लाई है, मैं इस पे क्लिक करता हूँ, यहां पे, इस पे अप्लाई करें, इंटर्शिप्स के लिए अप्लाई करें, whatever you want to do, you can do it as soon as possible. Secondly, लिंक्डिन के उपर, आप बड़ी-बड़ी क्म्यूनिटीज को जॉइन कर सकते हैं, तीक है, आप यहां पे सर्च करेंगे, for example, डेटा साइन्टिस्ट, डेटा साइन्टिस्ट मैंने सर्च किया, अब आप देखिएगा, मैंने जॉब पे नहीं क्लिक किया, यह जॉब्स आ गई, पोस्ट आ गई, people who talk about data scientists, people, groups, events, courses, products, more jobs, मैं कहता हूँ कि यार, यहां से आप पोस्ट पे जाओ, तो यह पोस्ट है, ठीक है, चलो मैं कहतो नहीं, people पे जाओ, तो यह हैं वो लोग जो data science के बारे में, ज्यादा पोस्ट करते हैं, you can actually follow them, यहां से आप अपना network बिल्ड करेंगे, ठीक है, अब यहां से आप network भी बिल्ड कर सकते हैं, और इन लोगों को देख भी सकते हैं, बेस्ट ऑन यूर प्रोफाइल, और यह हैं groups, अगर आप groups पे जाओ, तो यह groups हैं, 33 के member है, 669 के, यानि के 6 लाग के करीम members हैं, आप इनको join कर सकते हैं, like this, आप join पे click करेंगे, वो join हो जाएगा, तो usually they will approve your request, तो आपको सिरफ network वो बनाना है, बुलंद करने के लिए, पहले अपनी niche के अंदर रहें, फिर काम करें, फिर यहां पे events पे देखेंगे, तो आपको पता चल जाएगा, कि कितने online free के workshops, webinar, zoom meeting, सारी की सारी LinkedIn पे यहां पे आती है, यह free में होती है most of time, ठीक है, तो आप यहां से वहां पे वो देख सकते हैं, then courses देख सकते हैं, यह सारे के सारे courses हैं, जो एक घंटे का course है, पांच घंटे का course है, Tableau for data science, आप इस पर right click करके चेक करें, तो यह पूरे का पूरा course आपके सामने आजाएगा, and then products, data science की products कौन-कौन सी हैं, जो दुनिया में मजूद हैं, फिर यह more jobs आगी, so this is how you can search one key, और उसका सारे के सारे left hand पे पूरा पर, आपको पता चल जाएगा, कि कौन-कौन सी चीज़ें अवेलेबल हैं, अब आपर ऐसी job चाते हैं, 24 hours के लिए, and then you can actually access this course, but I won't recommend to do that for now, तो इस तरीके से आप data scientist की पूरी की पूरी चीज़ों को चेक कर सकते हैं, अब अगली चीज़ आती है, जो question है हमारा, how to write blogs और articles on LinkedIn, ठीक है, अब किस तरीके से article या blog लिखा जा सकता है LinkedIn के उपर, और उसके लिए आप अपने articles और blog को publish करने के लिए, LinkedIn वालों ने help section के अंदर अगर आप जाएंगे, तो यहाँ पर proper बताया हुआ है, कि आप अपने computer से title या article पूरे का पूरा उठा के अपने profile पे add कर सकते हैं, link दे सकते हैं और उनको publish कर सकते हैं, but for that you need to have your LinkedIn profile in your hand, तो यहाँ पर जैसे है कि आपने यहाँ पर click करने, start a post आगी, अब इस post के अंदर आप बकाईदा, यह वाला जो tool है मेरे पास, अगर आप चेक करें, minimum जो words and 20 कर सकते हैं, और यहाँ पर आप पोस्ट कर सकते हैं, यह मेरा group है, इस वज़ा से मैं यहाँ पर post कर सकता हूँ, otherwise I can post for anyone, ठीक है, तो यह इस तरीके से मैं यहाँ से इसको select भी कर सकता हूँ, it's simple as Facebook, आप देख लें, second, यहाँ पर चेक करें, यहाँ आ रहा है right article, यह, तो अगर आप किसी और website पर नहीं लिखना चाहते हैं, आप यहीं पर right article पर click करें, click कर दिया, now wait a little bit, here, get started पर click करें, get started पर click कर दिया, then, आप यहाँ पर अपना पूरे का पूरा article भी upload कर सकते हैं, या आप यहाँ पर लिखनें अपना article, simple, for example, मैं यहाँ पर लिखता हूँ, data science in Pakistan, तो आप चेक करें, कि जैसे मैं पाकिस्तान लिख रहा हूँ, तो यह इस तरीके से मेरे पास आजाता है, data science in Pakistan, अब जैसे आप नीचे article लिखेंगे, तो सारे के सारा article यहाँ पर आजेगा, वरना आप HTML में लिखके, यहाँ पर ड्रेग और ड्रॉप भी कर सकते हैं, पुरे के पुरा article, आप यहाँ से bold, italic, un-order list, या order list, या यहाँ पर backcodes लगा सकते हैं, यहाँ पर code आपने आइड करना है, तो आप यहाँ पर code लिखेंगे, for example, import pandas as pd, ठीक है, लिखके, आप code आइड कर देंगे, so, अगर आपने code आइड कर दिया है, then you click again, next thing, और code को बंद कर देंगे, तो इस तरीके से आपके पास different चीज़ें, जो आप आप आइड करते जाएंगे, so, you can edit this blog as much as you want, for example, मैं यहां पर कुछ और लिखता हूँ, इसको select करके, इसको मैं code बना देता हूँ, and then I can go on with this, divider मैं आइड कर दूँगा, यहां से आपको link आइड कर सकते हैं, कोई भी चीज़ को hyperlink करना हो, यहां से आप embedded code, for example, मैं अपनी YouTube की video embed करना चाता हूँ, iFrames के साथ I can add that here, यहां से फिर मैं कोई image add करना चाता हूँ, वो कर सकता हूँ, तो यह individual article आप इस तरीके से publish कर सकते हैं, simply आपने next पर click करना है, फिर next पर click करने के बाद, आपके पास यह article पूरा आजाएगा, LinkedIn के उपर आप फिर उसे publish कर सकते हैं, this is very simple, बहुत ही असान है इस article को publish करना, secondly यह होगा, कि आपका यह वाला जो article होगा न, यह blogs की form में आपके profile के साथ match करेगा, और अगर आप English में रुजाना का एक आदा article लिखते जाते हैं, और इसको LinkedIn पर paste करते जाते हैं, believe me, आपके profile लोगों के लिए meaningful साबित होगी, but instead of doing it on daily basis, आपको मैं यह कहूँगा, अच्छा करें लेकिन weekly इसको ले जाएं, so this is how you can write an article, and make your profiles heard from long journey, और right side पर अक्सर होगा था, आपको suggestion आती रहती है, जैसे ही मेरे पास आ रही है, कि फ्लाँ को कर लें, copy फ्लाँ को कर लें, add अपने channel के अंदर, और आप इस तरीके से कर सकते हैं, यही नहीं, आप प्रॉपर एक PDF की files को भी upload कर सकते हैं, like this, यह चेक किजिएगा, यह PDF guide है, मैं इसको open करता हूँ, तो यह फ्लाँ किसी लड़की ने किया है अभी, तो founders हैं जो machine learning, तो इस तरह अपने आप notes पूरे के पूरे अपलोड कर सकते हैं, और notes को इस वकत सबसे ज़्यदा accessibility मिलती हैं, यह चेक करें, 20 pages के 120 pages के पूरे के पूरे notes उस लड़की ने अपलोड की हैं, और लोगों ने इसको इतना post किया हुए, अगर आप गौर करें, 169 repost हैं, repost जैसे retweet होता है, 21 comments है, 682 like हैं, और अगर आप गौर करें, यह अदीती, खिन वरसारा, जो भी नाम है, रवित शो, ACCA किया हुए हैं इनोंने, अगर मैं इनकी profile पर click करूँ भी, तो इनको notification भी चला जाएगा, कि मैंने इनकी profile पर click किया, क्योंकि LinkedIn आगया आपको बताती भी है, but it's fine, यहाँ पर आप इनकी contact information देख सकते हैं, कि यह सारी की सारी इनकी contact information है, और यह इनकी LinkedIn profile है, so you can have an idea, कि इनके कितने contacts हैं, यहाँ पर यह LinkedIn इनका verification badge भी मिला हुआ है, so this is how you can improve your profile, और यहाँ पर आप देख सकते हैं, जो जो उनने course की हैं, कौन-कौन सी post की हैं, कौन-कौन सी companies के अंदर founder या co-founder हैं, education कहां से हैं, marketing कहां से सीखी हैं, and so on, अब यह इतनी चीज़ें LinkedIn के अंदर हैं, कि एक lecture इनफ नहीं होता, लेकिन आज से मेरी आप से request है, कि आप LinkedIn पर आर्टिकल लिखना start करें, आर्टिकल कैसे लिखना हैं, आप simply, poe.com के उपर जाएं, और यहाँ से help लें, मैं सारे के सारा यहाँ से लिखने को नहीं बोलूँगा, यहाँ से help लें, for example, write a LinkedIn article about data science in Pakistan, ठीक है, लो जनाब, यहाँ से title introduction और इसने पूरे का पूरा आर्टिकल आपको लिख के दे देना है, so you can actually copy the style from here, और अपना आर्टिकल पूरे का पूरा जो है, आप डॉक्टर मुहमाद हमार तो फैल लिखेंगे, तो LinkedIn पे आप मेरी profile आपको मिल जाएगी, तो आपने LinkedIn के profile पे जाना है, अपनी profile से आपने contact जो है, वहाँ पे आना है, और search करके आपने follow करना है, and then I will follow back you, या accept into my connection, और connection में आने के बाद, इन्शाला हम इस पे फिर बात करेंगे, let me see, मैं यहाँ से 13 भी हिटा देता हूँ, तो अब जो मेरी contact की profile है, अगर आप अमार डैश तो फैल लिखेंगे, तो आपको नजर आ जाएगी वो, मैं अपने LinkedIn profile का link, जो है अभी आपको पेस्ट कर देता हूँ, तो यह आपके पास भी आगया LinkedIn की profile का link, आप यहाँ पे जाके, हमें join भी कर सकते हैं, और secondly LinkedIn के बाद, जो हमारा group है LinkedIn का, मैं उसमें भी आपको link भी देता हूँ, अगर आप में से कोई join करना चाहिए, you can also join that LinkedIn group, जिसमें इंशाला हम इस तरह के tips, जो हैं आज से अनवर्ड और भी upload करने वाले हैं, ठीक हो गया लिए, यह था everything about LinkedIn, आप किस तरीके से LinkedIn पे अपना article लिख सकते हैं, और LinkedIn को किस तरीके से utilize कर सकते हैं, सबसे पहला काम आज का आपका यह होना चाहिए, कि आप अपनी एक profile picture बनाएं, खुद से बनाने के बिड़ाई यार, studio में कलको नहाद होके चले जाएं, और वहाँ से अपनी profile picture बनाएं, पहली चीज़ यह, second यह कि आपने जो LinkedIn के profile picture बनानी है न, उस profile picture को इतना जबर्दस बनाएं, कि एक ही ऐसी कमाल किया है, उसे Facebook पे भी लगा सकें, LinkedIn पे भी, Twitter पे और बाकी profiles के उपर भी, Twitter के उपर भी हम बात करेंगे, इन्शाला आने वाले दिनों में, लेकिन आज तक कर लिए इतना ही, और hopefully आपको समझ आगी होगी, कि LinkedIn किस तरीके से हमें help कर सकते हैं, और LinkedIn के profile हम कैसे improve कर सकते हैं, and I would highly recommend कि, अगर आपने ये video को like नहीं किया, तो like कर दे, share नहीं गया, तो अपने दोस्तों के साथ share कर दे, और अगर subscribe नहीं किया, इन्शाला मिलते हैं,